आज दीपोत्सव का पावन प्रकाश पर्व है। सारे देश में, सारे विश्व में इसे मनाया जाता है। विश्व में विभिन्न रूपों में मनाया जाता है, परंतु हमारे दीपावली पर्व से मिलता जुलता पर्व कई जगह मनाया जाता है, प्रकाश पर्व। ये जो हमारा प्रकाश पर्व है, एक प्रकार का इस कृषि प्रधान देश की एक व्यवस्था का प्रतीक पर्व है। इसे नव सस्यष्टि यज्ञ कहा जाता है। सस्य शब्द का मतलब होता है कृषि। कृषि हमारी जो नई फसल आ रही है, धान की फसल अभी आने वाली है, उसकी इसमें दीपों की गर्मी में, दीपों की गर्माहट में और इस पर्व की गर्माहट में सिकाई होगी। उनको संस्कारित किया जाएगा, उनको बाकायदा उनको पूजा जाएगा और उसके बाद वो उस फसल को फिर ग्रहण करता है किसान। तो ये हमारे देश की परंपरा है, भारतीय संस्कृति की परंपरा है कि हमारे देश में दो पर्व मनाए जाते रहे। एक होलिका के समय वासंती नवसस्यष्टि यज्ञ और एक दिवाली के समय शारदेय नवसस्यष्टि यज्ञ। ये दो यज्ञ हैं। तो आज का दिन यज्ञ का दिन है। कार्तिकीय अमावस्या का ये जो पर्व है, जिसमें कि चारों तरफ घोर घना अंधकार छाया हो, उस पर्व में हम भगवान से प्रार्थना करते हैं, भगवान हमारे अंतर जगत में प्रकाश देना, हमारे अंतर जगत में उल्लास देना। कई ऐतिहासिक घटनाओं से जुड़ा हुआ है ये पर्व हमारा। एक तो सबसे पहले ये संस्कृति की दृष्टि से देखा जाए तो ये वैश्यों का पर्व माना गया। हमारा इससे पहले निकला है पर्व, वो है, आपने सुना होगा कि विजयादशमी पर्व जो है वो क्षत्रियों का पर्व माना जाता है। श्रावणी का पर्व जो राखी का पर्व है वो ब्राह्मणों का पर्व माना जाता है। और ये वाला जो पर्व है ये पर्व माना जाता है, होली का पर्व शूद्रों का पर्व माना जाता है। मतलब उस दिन सब चीज़ करने की छूट रहती है। परंतु ये जो पर्व है ये है वैश्यों का पर्व। वैश्य का मतलब क्या है? तो वैश्य का मतलब भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं, कृषि गोरक्ष वाणिज्यम वैश्य कर्म स्वभावजम। वैश्य का स्वाभाविक कर्म क्या है? कृषि, खेती करें, गो की रक्षा करें, गौ माता की रक्षा करें और भली भांति पैसे का आदान प्रदान करें। कृषि गोरक्ष वाणिज्यम, 18वें अध्याय में उन्होंने व्याख्या की है इसकी। तो भगवान के इस वाणी के माध्यम से पता चलता है कि हमारा देश मूलतः कृषि प्रधान देश था और यहाँ पैसे का आदान प्रदान पूरा कृषि पर निर्भर था, पूरी व्यवस्था कृषि प्रधान थी। आज बात अलग है कि आज हमारी व्यवस्था पाश्चात्य व्यवस्था हो गई है, तो माल प्रधान हो गई है, मॉल्स के ऊपर आधारित हो गई है, दुनिया भर की हमारी कृषि समाप्त होती जा रही है। कृषि के स्थान पर बड़े बड़े अट्टालिकाओं ने स्थान ले लिया है।
पर हमारा मूल पर्व जो था ये वैश्यों का पर्व था। ये हिसाब किताब, बही खाता, ये सब पूरा आने वाले वर्ष का हिसाब किताब बना कर चलिए, अकाउंट्स बना के चलिए, मेंटेन करके चलिए, कितनी आवक होगी, कितना खर्च होगा। अगर आपको यही नहीं मालूम होगा कितनी आवक है कितनी जावक है, तो फिर आप कैसे पूरा खर्चा चलाएंगे। अकाउंट्स को मेंटेन करने के लिए एक पूरा के पूरा पर्व की व्यवस्था रखी गई, यहाँ मैनेज कर लीजिए। अब यहाँ से साल भर का पूरा बही खाता चलना चाहिए। हमारे यहाँ भी आज अभी जीजी आपके सामने बही खाते का पूजन करेंगी। जो shantikunj का जो आवक जावक है उसकी पूरी पूरी व्यवस्था बनाई जाती है। हर वर्ष पूजन करते हैं और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करते हैं कि माँ लक्ष्मी निरंतर आते रहना और आते रह करके हमारे इन शिष्यों के माध्यम से जो दान आप लेके आती हैं उसकी पूरी व्यवस्था बनाते रहना। सारे विश्व भर में हम तरह तरह के चैरिटेबल प्रोजेक्ट चलाते हैं, उनकी व्यवस्था बनाते रहना। आज का पर्व एक विशेष रूप से इसलिए महत्वपूर्ण है कि ये लक्ष्मी और विवेक के प्रतीक गणेश दोनों का सम्मिलित पर्व है। ऐसा नहीं कि गणेश नीचे बैठे हुए हैं और ऊपर लक्ष्मी जी बैठी हैं क्योंकि सीनियर हैं, ऐसा नहीं है। दोनों साथ साथ बैठे हुए हैं, दोनों साथ साथ बैठे हुए हैं, जबकि दोनों का वंश अलग अलग है। गणेश भगवान शिव के परिवार से आते हैं, लक्ष्मी जी विष्णु जी के परिवार से आती हैं। भगवान में और त्रिदेवों में कोई परिवार नहीं होते, पर विवेक के प्रतीक गणेश के माध्यम से लक्ष्मी जब आएगी हमारे घर में तो टिकेगी। जब विवेक के माध्यम से नहीं आएगी, जुए के माध्यम से आएगी, तरह तरह के और हरकतें करेंगे उनके माध्यम से आएगी, तो फिर टिकेगी नहीं हमारे पास। ये ध्यान रखना हमेशा, बराबर ध्यान रखना कि विवेक के माध्यम से आने वाली लक्ष्मी हमारे घर में टिकेगी और वो लक्ष्मी जो टिके उसे लक्ष्मी कहा जाता है। बाकी तो धन आता रहता है, जाता रहता है। धन का स्वभाव, लक्ष्मी स्वभाव से चंचला कही गई है, टिकती नहीं है। पर किसके टिकती है? जिसको विवेक होता है। तो उसके माध्यम से फिर व्यवस्था पूरी बनती है, पूरी व्यवस्था बनती है, पर सारा सारा लेन देन का क्रम चलता है और सारे राष्ट्र की व्यवस्था, सुव्यवस्था, सारे तंत्र की व्यवस्था, सारी सुव्यवस्था, सब व्यवस्था बनती चली जाती है। कई बार लोग आते हैं हमसे कहते हैं आपने बहुत काम कर दिया, gurudev के महाप्रयाण के पश्चात इतना निर्माण हो गया, ये सब हो गया। ये सब क्या है? लक्ष्मी की व्यवस्था का सुपरिणाम। एक टीम है, पूरी की पूरी टीम है जो लक्ष्मी की व्यवस्था बनाती है। और लक्ष्मी की व्यवस्था बना करके कहाँ कितना खर्च हमारे पास बचा है, कहाँ हम खर्च कर सकते हैं, तो बचा के नहीं रखना है कि तुरंत खर्च करो, निर्माण करना है क्योंकि हमें ज़रूरत है, आवश्यक है। इसलिए हम सारी सारी चीज़ों का नियमन करते रहते हैं। ये नियमन का पर्व है हमारा आज का दीपावली का पर्व। दीपावली का पर्व इसलिए मनाया जाता है कि इस दिन ऐसा कहा जाता है भगवान जब आए थे श्री राम रावण वध करके तो आने के बाद अयोध्यावासियों ने दीपों से सजा दिया था पूरी पूरी अयोध्या को, इसलिए दीपक सजाए जाते हैं, दीपक लगाए जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि अंधेरे में, कार्तिकीय अमावस्या के अंधेरे में लोगों को लगा कि इसमें कैसे आदमी जिएगा। सबसे घोर घनघोर अंधेरी रात, निशा, महानिशा कहा जाता है इसको। इसमें तांत्रिक लोग भी पूजा करते हैं रात में। तांत्रिक लोगों की पूजा के लिए सबसे श्रेष्ठ मुहूर्त दीपावली का बताया गया है। और ऐसी महानिशा की रात में कौन रक्षा करेगा हमारी? तो ऐसे में दीपक उभर के आता है और कहता है मैं दुस्साहस करूंगा, मैं जलूंगा और मैं जलूंगा और जलता रहूंगा और एक नहीं अनेकों दीपक जला दूंगा, हजारों लाखों दीपक जला दूंगा, क्योंकि मैं अकेला जिंदा हूं तब तक मेरा साहस है कि मैं दीपक हूं। मैं दीप, gurudev की कविता है, दीप हूं जलता रहूंगा, मैं प्रलय की आंधियों से अंत तक लड़ता रहूंगा। ये दीपक की एक जिजीविषा है। कितनी आंधियां आ जाएं पर दीपक कभी बुझता नहीं, दीपक कभी हिलता नहीं। इसलिए ये दीपक जो है हमारे लिए बड़े महत्वपूर्ण माने गए हैं। इसलिए हम दीप पर्व मनाते हैं, दीप पूजन करते हैं। आज के दिन घर में दीपक लगाते हैं। लोगों ने ऐसा सुन रखा है कि घर को अगर सजा के रखोगे और लाइट जला के रखोगे और खूब सारी बत्तियां जला के रखोगे तो लक्ष्मी को आने का मार्ग मिल जाएगा। लक्ष्मी को आने के लिए मार्ग के लिए दीपों की जरूरत नहीं है। वो तो ये चाहती है साफ सफाई हो। इसलिए नरकासुर का वध किया कल भगवान ने, कृष्ण ने, और भगवान राम ने आज राज्यारोहण किया। तो नरकासुर के वध से पहले तक जितनी गंदगी है वो सब साफ हो जानी चाहिए। नरकासुर का वध है ना गंदगी का वध, गंदगी को समाप्त कर दो, इसलिए सफाई करते हैं पूरे के सभी घर को साफ करते हैं, नए कपड़े पहनते हैं। 2 दिन बाद अभी एक दिन अगले दिन हमारे गुजराती भाई लोग आए, उनका नया साल मनाया जाता है, बेस्ता वर्ष मनाया जाता है। सब नए कपड़े पहनकर नया साल मनाते हैं, घूमते हैं फिरते हैं और उसके बाद अपने नए साल का काम काज चालू करते हैं। मित्रों, ये सारे हमारे रीति रिवाज संस्कृति के जो प्रतीक हैं, इनके पीछे कितना विज्ञान है, कितना विज्ञान छिपा हुआ है हर चीज़ के पीछे। कल ये है, कल शाम को गोवर्धन पूजा है, परसों भाई दूज है, और उसके पश्चात कंटिन्यूस फिर उसका छठ का पर्व आ जाता है, जो पूरे देश की एकता का प्रतीक बन गया है। पूरे बिहार में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व भारत में मनाया जाता है। ये जितने भी सारे पर्व हैं ये केवल इन्हीं दिनों आते हैं, एक साथ इकट्ठे 10-12 दिन तक पर्व कंटिन्यूस आते हैं। गोपाष्टमी से चालू होते हैं और कंटिन्यूस द्वादशी, एकादशी, द्वादशी से लेकर के छठ तक पर्व तक चले जाते हैं। 12, 13, 14 दिन तक पर्व कंटिन्यूस बने रहते हैं। ये हमारे पर्वों की श्रृंखला है। ऐसा कहा जाता है ऐतिहासिक दृष्टि से कि दीपावली के दिन स्वामी दयानंद सरस्वती ने अपना शरीर छोड़ा था। दूसरा, महावीर तीर्थंकर महावीर ने अपना शरीर इस दिन छोड़ा था। तीसरा, हमारे स्वामी राम तीर्थ ने यहाँ से थोड़ा थोड़ा ऊपर देवप्रयाग के पास टेहरी के पहले भागीरथी बहती थी, उसमें अपना शरीर दान किया था। गंगा में शरीर अपना त्याग दिया था, विसर्जन कर दिया था 33 साल की उम्र में। वेदांत के बहुत अच्छे विद्वान थे और विवेकानंद उनको बहुत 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 मानते थे। विवेकानंद के बाद उन्होंने अपने वेदांत के काम को बहुत आगे बढ़ाया था स्वामी राम तीर्थ। इन तीन महापुरुषों के देहदान का, देह शरीर छोड़ने का आज का दिन है। ऐसा कहा जाता है कि महावीर तीर्थंकर जब चले गए तो लोगों ने, गंधर्वों ने, यक्षों ने, किन्नरों ने सोचा कि रास्ता कौन दिखाएगा लोगों को आने का, क्योंकि लोग सब आने वाले थे तो अपनी आहुतियाँ अर्पित करने के लिए, अपनी पूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए। तो उन्होंने बहुत सारे रत्न रख दिए रास्ते में, ताकि रत्नों के माध्यम से रास्ता बन जाए। वही रत्न आगे चल के दीपक बन गए। हर व्यक्ति रत्न नहीं रख सकता कि प्रकाशित रत्न हो, दीपक बनते चले गए और दीपक के माध्यम से ये दीपक प्रकाश पर्व बन गया। मित्रों, आज के दिन ये दो देवताओं की पूजा ये हमारे दिमाग में बैठ जानी चाहिए। गणेश विवेक विघ्न निवारक, बहुत पूजा करते हैं गणेश की, पर विवेक को स्थान नहीं देते कभी। विवेकमय बुद्धि हो, gayatri की का जो सबसे बड़ा प्रतीक है वो है विवेक युक्त बुद्धि। और gayatri के तीन स्वरूप हैं, महालक्ष्मी, महासरस्वती, महाकाली। महाकाली का पूजन कल हो गया, काली चौदस। आज महालक्ष्मी का दिन है और कल महासरस्वती का दिन है। मित्रों, ये जो दिन है ये सारे के सारे हमारे लिए बड़े महत्वपूर्ण हैं कि हम ऐसे समय में, आप लोग ऐसे समय में यहाँ shantikunj में बैठे हैं, gayatri तीर्थ में बैठे हैं और पर्व मनाने के लिए बैठे हैं। आइए हम लोग इस पर्व को मनाएं, उल्लास के साथ मनाएं। एक दुखद घटना हमारे बीच में घटी है। हमारे कार्यकर्ता, हमारे हरीश ठक्कर जी, उनकी धर्मपत्नी, उन्होंने कल रात को रूप चौदस के दिन शाम को, काली चौदस के दिन शाम को रात को शरीर छोड़ा है। बहुत दिनों से व्याधिग्रस्त थी, पर मनोबल बड़ा गजब का था। अभी 4 दिन पहले हम दोनों मिलने आए थे, बड़ा मनोबल था, बड़ा ज़बरदस्त था। माता जी और gurudev की पुत्री थी, मानस पुत्री के समान थी, और इसके बावजूद भी उनके पति ने बहुत हिम्मत रखी है। आज सवेरे सवेरे सब लोग शरीर को अग्नि दे करके आए। हम लोग ये मानते हैं कि यहाँ का कोई क्रियाकलाप रुकना नहीं चाहिए। परम पूज्य gurudev ने भी कहा था, बेटा मेरा शरीर भी छूट जाए तो भी कोई भी क्रम बंद नहीं होना चाहिए। तो gurudev का शरीर हम वहाँ से ऊपर से लेकर के आ गए और यहाँ रख दिया हमने, पर उसके बाद नादयोग चालू हुआ तो सबने ये नादयोग में ध्यान किया, वंदनीय माता जी ने भी ध्यान किया, हम सब ने ध्यान किया, और उसके पश्चात जब ध्यान समाप्त हुआ तब हमने शरीर को अग्नि दी थी। मित्रों, यहाँ का कोई क्रम नहीं रुकता, कभी नहीं रुकता, सारे क्रम बराबर चलते रहते हैं। आज एक बहुत बड़ी बात है कि इतनी हिम्मत रख करके उस बही खाता का पूजन, क्योंकि अकाउंट्स डिपार्टमेंट के हेड हमारे उसी पुष्पा के पति हरीश ठक्कर हैं, वो पूजन करने के लिए यहाँ आएंगे। मैं उनके साहस की दाद देता हूँ और खूब खूब मंगल कामना व्यक्त करता हूँ कि वे अपने अंदर ही अंदर में पुष्पा की शक्ति को माने और ये माने कि उन्हें gurudev का काम करने के लिए भेजा गया था। जितने दिन साथ था उतने दिन साथ था। अब आगे हरीश भाई आगे बढ़ कर के काम करेंगे। हरीश भाई ठक्कर रहने वाले कच्छ के हैं और पर मूलतः कलकत्ता निवास में निवास था, अब shantikunj में निवास करते हैं, हमारे छोटे भाई के समान हैं। और ऐसे में आज लक्ष्मी पूजन के दिन हम सब अपनी जब आहुतियाँ डालेंगे, जब हम अपनी दीप यज्ञ दीप प्रज्वलित करके आहुतियाँ डालेंगे, तो हम अपनी आहुतियाँ भी समर्पित करेंगे एक मौन साधिका को, जिस साधिका ने माता जी के पास देव कन्या के रूप में 10 साल की उम्र में प्रवेश किया था और आज 52 साल की उम्र में उसने अपना शरीर छोड़ा है। मित्रों, हम ये मान करके चलते हैं कि वो माता जी gurudev के चरणों में गई है, उनके चरणों में शरीर की यात्रा निरंतर चलती रहती है, आत्मा की यात्रा निरंतर चलती रहती है। शरीर तो मरण धर्म है, वो तो कभी भी जा सकता है, किसी भी बीमारी में जा सकता है। आइए हम अगला क्रम आरंभ करें, पूजन का क्रम, बही खाता और इन सब का पूजन।
बही खाता पूजन श्रद्धेया दीदी के कर कमलों द्वारा श्रद्धेय डॉक्टर साहब की उपस्थिति में और हमारे परमादरणीय हरीश भाई साहब के द्वारा यह क्रम संपन्न हो रहा है। आइए मंत्र बोले जा रहे हैं।
ॐ प्रसवेत उदीरते तिस्रो वाचो मखस्युवः यदव्य एषि सानवे।
ॐ
शूर्णजातो वचक्रदध्वने स्वयद्वाज्यरुषः सिशासति दिवो रेतसा सचते पयो वृधा तमीमहे सुममी शर्म सप्रथा।
ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते।
शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके नारायणी नमोस्तुते।
ओम गंधद्वारां दुराधर्षां नित्यपुष्टां करीषिणीं ईश्वरीं सर्वभूतामेयोपवावे श्रियम्।
दुराधर्षां नित्यपुष्टां करीषिणीं ईश्वरीं सर्वभूतानां तामेयोपवश्रियम्।
दुख की रात गुजर जाएगी, प्राण दीप तुम जलते रहना। टिमिर टिमिर मेरे दीपक जल, प्रतिक्षण प्रतिपल प्रतिक्षण प्रतिपल प्रीतम का पथ आलोकित कर। दुख की रात गुजर जाएगी, प्राण दीप तुम जलते रहना। इस भाव के साथ अब दीपदान होगा।
ॐ भूर्भुवः स्वर्द्यौरिव भूम्ना पृथिवी वरिम्णा तस्यास्ते पृथिवी देवयजनि पृष्ठे अग्निमन्नादमन्नाद्यायादधे अग्निं दूतं पुरो दधे अव्यवाहमुपब्रुवे देवां आसादयादिह। ॐ यन्मण्डलं दीप्तिकरं विशालं रत्नप्रभं तीव्रमनादिरूपं दारिद्र्यदुःख क्षयकारणं च पुनातु मां तत्सवितुर्वरेण्यम्।
शुभ ज्योति के पुंजनाद अनुपम ब्रह्मांड व्यापी आलोक करता, दारिद्र दुख भय से मुक्त कर दो, पावन बना दो हे देव सविता, पावन बना दो हे देव सविता।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्र्यै इदं नमः। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्र्यै इदं नमः। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। इदं गायत्र्यै इदं नमः।